जय Hind friends, myself Rohit and welcome to our footlab classes. आज के इस lecture में हम लोग पढ़ेंगे c4 pathway, जो, अ, जिसको हम लोग, अ, हैच और slack pathway के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले ये जानिए कि c4 pathway का मतलब क्या है। तो c4 pathway के हेल्प से जो ट-, अ, जो high temperature वाले रीजन वाले में plants रहते हैं वो क्या करते हैं, अपना ग्लूकोज या स्टार्च या सुक्रोज अपना बनाते हैं। सबसे पहले देखिए सी फोर जो, सी फोर जो pathway कहाँ पे पाया जाता है, तो c4 pathway ऐसे plants के अंदर पाया जाएगा जो कहाँ पर रहते हैं, ये c4 pathway plants के अंदर चलेगा। ये plants कहाँ पाए जाते हैं, तो ट्रॉपिकल वाले रीजन में, tropical dray, यानी सिंपल लैंग्वेज समझेगा तो जहाँ पे टेम्परेचर क्या होता है, जहाँ का टेम्परेचर हाई होता है, उस टाइप के plants के अंदर ये टाइप का pathway मिलता है। ये जो pathway तो ये plants वहाँ पे पाए जा रहे हैं। तो सबसे पहले ये समझिए कि उस जगह पे रहने वाले plants की जो खासियत क्या होती है। तो सबसे पहले उन जगह पे रहने वाले जो plants होते हैं ट्रॉपिकल वाले में, उनकी खासियत क्या होती है, ये plants क्या करते हैं, high temperature को टॉलरेट करते हैं, टॉलरेट high temperature, यानी यहाँ पे टेम्परेचर हाई रहेगा तभी वहाँ पे सर्वाइव कर लेंगे। उसके साथ साथ इनके पास, अ, स्पेशल टाइप की लीफ एनाटॉमी होती है, special leaf anatomy, special type की लीफ एनाटॉमी होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्रेंज एनाटॉमी बोलते हैं, क्रेंज एनाटॉमी। अभी जो क्रेंज एनाटॉमी है इसका मतलब क्या होता है, तो क्रेंज एनाटॉमी का मतलब यानी स्पेशल टाइप ऑफ लीफ की वहाँ पे एनाटॉमी क्यों होती है। तो वहाँ पे देखिए उस रीजन पे जो क्रेंज एनाटॉमी का मतलब क्या होता है, जैसे मान के चलिए यहाँ पे वास्कुलर बंडल होता है, सारे plants में क्या होते हैं, वास्कुलर बंडल होते हैं। वास्कुलर बंडल के साइड साइड में क्या होते हैं, ढेर सारे कुछ सेल्स होते हैं जिसको हम लोग बंडल शीथ सेल्स बोलते हैं। इसको क्या बोलेंगे हम लोग, बंडल शीथ सेल। यानी वास्कुलर बंडल के जो ट्रांसपोर्ट करता है, वास्कुलर बंडल के अंदर जाइलम और फ्लोएम आते हैं, जो ट्रांसपोर्ट करता है चीजों को, उसके साइड में क्या होते हैं, बंडल शीथ सेल होते हैं। इसीलिए इस टाइप के लीफ, इस टाइप के लीफ एनाटॉमी को हम लोग बोलते हैं क्रेंज एनाटॉमी। और इसके अंदर जो pathway चलता है सुक्रोज बनाने के लिए वो क्या होता है, c4 pathway होता है, जो plants टॉलरेट high temperature में होता है और स्पेशल टाइप की लीफ एनाटॉमी होती है। अब देखिए ये जो c4 pathway है, c4 pathway को चलाने के लिए, ये जो c4 pathway इसको चला, चलाने के लिए क्या क्या चीजों की रिक्वायरमेंट होती है, क्या क्या चीजें रिक्वायर्ड चाहिए इस प्लांट, इस pathway को चलाने के लिए। तो इस pathway के अंदर एक हमारा सबसे पहले, अ, पेप्केज एंजाइम चाहिए, पेप्केज एंजाइम। ये पेप्केज एंजाइम क्या होता है, फॉस-, phosphoenol pyruvate carboxylase, phosphoenol pyruvate carboxylase एक एंजाइम होती है जिसकी रिक्वायरमेंट होती है। दूसरा इसमें जो ली-, अ, क्या कहते हैं, इस किस चीज, किस चीज की जरूरत पड़ेगी, एक्स्ट्रा सेल की जरूरत पड़ेगी, Extra cell that is bundle sheath cell, bundle sheath cell. यानी यहाँ पे एक एक्स्ट्रा सेल की रिक्वायरमेंट जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, बंडल शीथ सेल बोलेंगे। और एक क्या चाहिए, पीपी, पेप्केज एंजाइम, जिसका नाम क्या था, फॉस्फोफिनॉल पाइरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम चाहिए, जो कार्बन को क्या करेगी, फिक्सेशन करवाएगी। तो ये हमारी बंडल शीथ सेल थी, तो क्या थी, तो अरेंज थी। तो अब देखिए, आइए देखते हैं कि जो c4 pathway है कैसे चलता है प्लांट्स के अंदर, c4 plants के अंदर, यानी जो c4 pathway को हम लोग हैच या slack pathway के नाम से भी जानते हैं। तो इस पाथवे में हम लोग मेनली क्या बनाते हैं, तो सुक्रोज बनाएंगे, सुक्रोज। अब यहाँ पे ध्यान देखिए, इस पाथवे में क्या होता है, सी फोर और इस, इस वाले टाइप्स के प्लांट्स में जो पाथवे चलता है उनके पास c4 cycle के साथ साथ सी थ्री साइकिल भी दोनों यहाँ पे कंबाइन होकर के चलती है। अब इनका जो लीफ का एनाटॉमी का अरेंजमेंट है जिसमें बंडल शीथ सेल आ गया है, तो आइए देखते हैं कैसे ये बंडल शीथ सेल मतलब ये बनते हैं। और ये जो बंडल शीथ सेल होता है इसकी खासियत क्या होती है, तो इनकी जो सेल वॉल है, सेल वॉल क्या होता है, थिक होता है, थिक सेल वॉल होता है। क्लोरोप्लास्ट यहाँ पे क्या होते हैं, बहुत ज्यादा मात्रा में मिलते हैं। और यहाँ पे इंटरसेलुलर स्पेस क्या होता है, no intercellular space, intercellular space यहाँ पे नहीं होता है, यानी सेल के बीच में कोई स्पेस नहीं होता। ये हमारा किसके बारे में था, बंडल शीथ के सेल के बारे में था। आइए अब देखते हैं आगे कैसे इस प्लांट्स के सी फोर जो पाथवे वाले प्लांट्स हैं, जो हैच या slack pathway को फॉलो करते हैं, उनके अंदर सुक्रोज कैसे बनता है। तो जिसके अंदर सी फोर और उसके साथ साथ सी थ्री साइकिल दोनों उसमें चलती है। आइए इसको ये करके हम लोग समझते हैं कैसे ये सम-, होता है, इसको, इस, इसमें पाथवे कैसे चलता है। तो पूरा इसको हम लोग इरेज कर दे रहे हैं। अब ध्यान से देखिए, उस, उस लीफ का स्ट्रक्चर हम लोग बनाने जा रहे हैं, सॉरी उस, अ, पाथवे में जो सेल्स होते हैं कंबाइन होकर के तो चलो बनाने जा रहे हैं। तो इसके अंदर दो टाइप्स के सेल होते हैं और एनसीईआरटी के बुक में कुछ इस तरह का डायग्राम दिया होगा, देखिए ऐसा दिया है, कुछ इस तरह का एनसीईआरटी के बुक में क्या दिया हमारा, उसके अंदर फिगर दिखाया हुआ है। अभी जो दो, दो टाइप की सेल दिख रही है, एक पहला सेल ये हो गया और दूसरा सेल ये हो गया। तो जो सबसे ऊपर वाली सेल होती है उसको बोलते हैं हम लोग मीजोफिल सेल। जो सी थ्री साइकिल होता है, जिस प्लांट में केवल सी थ्री साइकिल चलती है वो केवल मीजो साइकिल, मीजोफिल सेल में कंप्लीट होता है। लेकिन इसमें दो टाइप की सेल चाहिए, एक मीजोफिल और एक क्या चाहिए हमको नीचे में क्या चाहिए, बंडल शीथ सेल। ये जो हमारे ऊपर वाली सेल इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मीजोफिल सेल।
मीजोफिल सेल, ये वाली सेल कौन सी है? मीजोफिल सेल हो गई। तो नीचे वाली सेल कौन सी है? बंडल शीथ सेल है, बंडल शीथ सेल, ये बंडल शीथ सेल है। अब देखिए सेल के थोड़ा अरेंजमेंट देख लीजिए, कैसे क्या क्या चीजें होती है, थोड़ा लेबलिंग कर लिया जाए। तो सेल का ये या तो ये वाले सेल हो या ये वाले सेल हो, जो सबसे बाहर वाला होता है उसको क्या हम लोग बोलते हैं, जो सबसे बाहर वाला पार्ट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेल वॉल बोलते हैं। इतना पता ही सबको। ये हमारा क्या है, सेल वॉल। अंदर वाला पार्ट क्या होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ स्पेस दिख रहा है आपको, दिख रहा होगा ऐसे, ये जो स्पेस है इसको बोलते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन, प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन, यानी प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन जिसके थ्रू क्या होता है, कोई चीज एक सेल से दूसरे सेल में एंटर करती है। यहां तक आई होप आपको समझ में आ गया। अब देखिए बेसिक से स्टार्ट करेंगे हम लोग कैसे क्या की चीजें होती हैं। तो इस साइकिल में चलाने के सबसे पहले हमको, अ, एक प्रोडक्ट चा-, मत-, अ, एक एक्सेप्टर चाहिए, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फॉस्फोफिनोल पायरुवेट बोलते हैं, जो थ्री कार्बन के मॉलिक्यूल का बना होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे इस मीजोफिल सेल में क्या प्रेजेंट होता है, फॉस्फोफिनोल पायरुवेट, ये होता है। ये फॉस्फोफिनोल पायरुवेट होगा, जो कितने कार्बन का मॉलिक्यूल है, थ्री कार्बन का मॉलिक्यूल है। उसके साथ साथ यहाँ पे एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर के अंदर क्या होता है, सी ओ टू होता है। यहाँ पे एटमॉस्फेयर में सी ओ टू होगा। तो अब हम लोग समझ चुके हैं कि उसको फिक्सेशन कराने के लिए सबसे पहले कुछ एक एंजाइम होता है, जिसको क्या बोलते हैं हम लोग, पेपकेज, यानी फॉस्फोफिनोल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम। तो यहाँ से सी ओ टू यहाँ पे आ रहा है, ऐसे मीजोफिल सेल के अंदर एंटर कर रहा है, जिसको बुक में एस सी ओ थ्री यानी बाइकार्बोनेट के फॉर्म में दिया है, या हम लोग ऐसा सिंपल सी ओ टू भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो इन दोनों का क्या होता है, फिक्सेशन होता है। फॉस्फोफिनोल पायरुवेट जिसके पास तीन कार्बन है और एक क्या हमारा आ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड आ रहा है। तो यहाँ पे क्या होता है, फिक्सेशन होता है। यहाँ पे क्या हो रहा है इसका फिक्सेशन। ये जो फिक्सेशन हो रहा है तो किसके हेल्प से होता है, तो एंजाइम चाहिए। तो उस एंजाइम का नाम क्या होता है, पेपकेज। उस एंजाइम का नाम है पेपकेज, यानी phosphoenol pyro-, pyruvate carboxylase, P E P case. इस एंजाइम के हेल्प से यहाँ पे तीन कार्बन, यहाँ पे एक कार्बन मिलेंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, सी फोर एसिड बनेगा। सी फोर एसिड, जिसके पास कितने कार्बन है, चार कार्बन है। एक कार्बन यहाँ से आ गया, एक कार्बन फॉस्फोफिनोल पायरुवेट था, और किसके हेल्प से हुआ है, तो ये पेपकेज एंजाइम के हेल्प से ये प्रोसेस हुआ है, फिक्सेशन हुआ है, जहां पे सी फोर एसिड बन गया। ये जो सी फोर एसिड है और मीजोफिल सेल में हो सकता है कुछ समय बाद क्या होगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका और मैलिक एसिड में कन्वर्ट हो सकता है। तो किसमें कन्वर्ट हो सकता है ये, फिर से ये, ये मैलिक एसिड में, मैलिक एसिड भी सी फोर कार्बन का कंपाउंड होता है। उसके बाद इस मैलिक एसिड को क्या किया जाएगा, यहाँ से प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन के थ्रू क्या किया जाएगा, ट्रांसपोर्ट करके इस बंडल शीथ सेल में क्या किया जाएगा, इसको ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। तो मान के चलिए जो सी फोर एसिड है इसको हम लोग मैलिक एसिड मान रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास आ चुका है, सी फोर एसिड यहाँ पे आ गया। कहाँ पे आ गया, ये बंडल शीथ सेल में आ गया है। अब सी फोर एसिड का क्या होगा, डी कार्बोक्सिलेशन होगा, डी कार्बोक्सिलेशन, डी कार्बोक्सिलेशन में होगा क्या कि जो सी फोर एसिड है इसमें से एक सी ओ टू यानी सी ओ टू को बाहर निकाल दिया जाएगा, तो यहाँ पे किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एक हमारा बन जाएगा सी थ्री एसिड बन जाएगा, सी थ्री एसिड बन जाएगा, और एक हमारा क्या है यहाँ से निकल जाएगा सी ओ टू। जो सी ओ टू है इसको फिर से हम लोग किसमें लगा देंगे, कैल्विन साइकिल में, कैल्विन साइकिल या इसको क्या बोलते हैं सी थ्री साइकिल, इसमें हम लोग लगा दिए हैं। जो कैल्विन साइकिल वाला lecture है उसको आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि उस कैल्विन साइकिल में इसके बाद जो सी ओ टू एक है इसको इस्तेमाल करके कैल्विन साइकिल चलेगा, और कैल्विन साइकिल जिस तरह से सी, सी थ्री प्लांट्स में चलता है उसी तरह सेम सी फोर वाले प्लांट्स में भी चलता है। इसके बाद जो प्रोसेस सेम कैल्विन साइकिल की तरह रहेगा, वहां पे हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड को वहां पे पहुंचाती हैं। अभी जो सी थ्री एसिड है इसको, इसको क्या किया जाएगा, ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, इसको ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। ये क्या होगा, ट्रांसपोर्ट होगा। ट्रांसपोर्ट करके इसको इस प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन के थ्रू क्या किया जाएगा, इसको ट्रांसपोर्ट करके यहाँ पे पहुंचा दिया जाएगा। यानी यहाँ पे क्या हमारे पास आ गया है, सी थ्री एसिड यहाँ पे आ गया है। अब इस सी थ्री एसिड को क्या किया जाएगा, एक प्रोसेस होगा जिसके हेल्प से हम लोग फिर, फिर से इसको फॉस्फोफिनोल पायरुवेट जो एक्सेप्टर था सी ओ टू को एक्सेप्ट करता उसमें कन्वर्ट कर देंगे। तो सी थ्री एसिड को इसमें कन्वर्ट करने के लिए जो प्रोसेस होता है उसको हम बोलते हैं रीजनरेशन। इसको क्या बोलते हैं, रीजनरेशन। उसके बाद से फॉस्फोफिनोल पायरुवेट या जो एक्सेप्टर था वो फिर से बन चुका। तो यहाँ पे जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है उसको बोलते हैं ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, यानी जो सी थ्री एसिड है इसको सी फोर एसिड है इसको क्या बोलेंगे, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, जिसको बाद में मैलिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं। उसके बाद से ये प्रोसेस चलता है। एक बार फिर से इसको समझिए कि जो लीफ का स्ट्रक्चर कैसा, इस एनाटॉमी कैसा होता है, एक ऊपर मीजोफिल और नीचे क्या होता है, बंडल शीथ सेल। बाहर यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड है जिसको सी ओ टू एटमॉस्फेयर के अंदर, जिसको हम लोग ला करके बंडल मीजोफिल सेल में एंटर करवा रहे हैं, जिसको बाइकार्बोनेट के रूप में भी रख सकते हैं, तो इसको हम लोग सिंपली सी ओ टू के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। फॉस्फोफिनॉल पायरुवेट एक एक्सेप्टर है जो थ्री कार्बन के मॉलिक्यूल का बना हुआ था, थ्री कार्बन का बना होता है, जिसके साथ मिला करके फिक्सेशन करेंगे। फिक्सेशन कैसे करते हैं, पेपकेज एंजाइम के हेल्प से इसका फिक्सेशन करते हैं। जैसे फिक्सेशन करेंगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सी फोर एसिड, जिसको हम लोग फर्स्ट, अ, प्रोडक्ट बोलते हैं, जिसको ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बोलते हैं। ये जो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड है मैलिक एसिड में कन्वर्ट होगा, और मैलिक एसिड में कन्वर्ट होने के बाद फिर इसको कहाँ पे ट्रांसपोर्ट कर दिया जाएगा, बंडल शीथ सेल में। किसके थ्रू जा रहा है, तो ये प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन के थ्रू यहाँ से जा रहा है। ये जैसे C four acid bundle sheath cell में आएगा तो इसका डीकार्बोक्सिलेशन होगा, जिसमें से सी थ्री एसिड बन जाएगा। यानी यहाँ पे फोर कार्ब, फोर कार्बन है तो एक कार्बन यहाँ पे चला गया, तीन कार्बन यहाँ पे, तो इसलिए इसको सी थ्री एसिड बोलेंगे। और एक कार्बन को सी ओ टू को निकाल करके हम लोग कैल्विन साइकिल अपना स्टार्ट कर देंगे, जिसके बाद से इसके अंदर क्या बन जाएगा, इसके अंदर सुक्रोज यहाँ पे बन जाएगा। अब ये जो सी थ्री एसिड इसको ट्रांसपोर्ट करेंगे फिर से हम लोग बंडल मीजोफिल सेल में, फिर मीजोफिल सेल में सी थ्री एसिड को रीजनरेशन के प्रोसेस के हेल्प से क्या करेंगे, इसको फॉस्फोफिनोल पायरुवेट में कन्वर्ट करके फिर से ये एक्सेप्टर के रूप में इसको क्या कर देंगे, कन्वर्ट कर देंगे।
तो ये था C4 pathway, hatch slack pathway, जो ऐसे प्लांट्स में मिलते हैं जहाँ पे जो टॉ-, अ, जो high temperature को टॉलरेट कर लेते हैं, यानी और ज़्यादा ड्राई tropical dray एरिया में जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होता है वहाँ पे ये पाए जाते हैं। इसके हेल्प से वहाँ पे, अ, सुक्रोज बनाया जाता है। तो ये था हमारा C4 pathway यानी hatch slack pathway. इस तरह से lecture फिनिश होता है। आई होप ये lecture आपको समझ में आया होगा। तो अ-, अगर ये समझ में आया होगा तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। Thank you.